Is welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर क्या करंट एनर्जीज है आपके पर्सन की, डियर गाइस tarot card में देखेंगे। ओ my God, loneliness की एनर्जीज आ रही है। So dear guys, general reading है और कार्ड आपके सामने ही है। अकेलापन महसूस कर रहे हैं आपके पार्टनर। यहाँ पर इस समय पर जो एनर्जीज मेरे पास आ रही है वो यहाँ पर यही आ रही है कि जो आपके पर्सन है, ठीक है, वो इस टाइम पर किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है एंड मन नहीं लग रहा है आपके बिना। इनकी फीलिंग्स आ रही है, ऐसा लग रहा है कि आप कुछ रिसेंटली एनर्जीज आ रही है, मतलब लास्ट या तो आप लोगों के बीच में किसी बात को लेकर आर्ग्यू हुई या कोई ऐसी बात, या फिर आ, इस समय पर आप दोनों के बीच में रिश्ते में डिस्टर्बेंस भी कह सकते हो कि आप रिश्ते में डिस्टर्बेंस भी हो रहा है, है ना। मतलब एक दूसरे को अंडरस्टैंड I think नहीं कर पा रहे हो, जिससे भी कभी-कभी ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि लोग बहुत ज़्यादा मतलब अकेलापन फील करना या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में जाना, चीज़ों को समझते हुए भी कई बार ऐसा हो जाता है ना कि हम समझ नहीं पा रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस हो जाना, कहीं से दबाव भी पड़ना, और रिश्ता जैसे पहले था आप लोगों के बीच में उस चीज़ में थोड़ी सी गिरावट मैं देख रही हूँ। मतलब एनर्जीज़ यहाँ पर अकेलेपन वाली आ रही है। तो या तो आप लोगों के बीच में इस समय पर जो एनर्जीज़ आ रही है ब्रेकअप जैसी स्थिति भी दिख रही है कई लोगों में, तो हो सकता है कि ब्रेकअप जैसा हो, आप लोगों की बात नहीं हो रही हो, ठीक है। और ये रिलेशन आपका कि, किसी का भी हो सकता है, married, love life, relationship, extramarital affair, या फिर आप किसी अपने किसी भी और रिलेटिव से या किसी के लिए देख रहे हो, ठीक है। लेकिन टोटल एनर्जीज क्या आ रही है ना कि आ, आपके पर्सन टोटल एनर्जीज आपके बारे में सोच रहे हैं, इनके दिमाग में आप चल रहे हो, आपके लिए फीलिंग्स चल रही है, और ये सोच रहे हैं इस समय पर कि मतलब जब आप दोनों के बीच में एक अच्छी बॉन्डिंग थी, एक अच्छा रिश्ता था, तब काफ़ी ज़्यादा मतलब एक पॉजिटिव एनर्जीज फील होती थी, सब कुछ ठीक था। और आज ऐसा हो गया है कि इस समय पर आप दोनों के बीच में बहुत डिस्टर्बेंस है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मतलब यहाँ पर अकेलापन फील करना या बहुत ज़्यादा लो फील करना या बहुत ज़्यादा इस चीज़ के बारे में सोचना, आ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मुझे इनकी दिखाई दे रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल मतलब यहाँ पर दिख रही है। और एक चीज़ और यहाँ पर इसी कार्ड में आ रही है, दूसरी चीज़ यहाँ पर ये कार्ड में आ रही है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायद आपके पर्सन आपसे कह नहीं पा रहे हैं, ठीक है। मतलब वन सिंगल कार्ड है, आप खुद देख रहे होगे, और एक कार्ड में आ, इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन मुझे मिल रही है, ऐसा लग रहा है कि अपने दिल की बात कहना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं और आपसे कहना चाहते हैं कि सच ये है, सच वो नहीं है जो आप समझ रहे हो, लेकिन नहीं कह पा रहे। तो अंदर से घुटन होती है ना, जब हम कुछ किसी से कहना चाहते हो कह नहीं पा रहे हैं, हमें पता है कि वो हमें गलत समझ रहा है बट हम कह ही नहीं पा रहे हैं, तो वो वाली स्थिति भी यहाँ पर ऐसी हो रही है इस समय पर।
ये एनर्जीज है। तो आप लोग देखिए कि आपकी कौन सी इससे ये सिचुएशन मिल रही है, क्योंकि इनकी एनर्जीज यहाँ पर यही आ रही है, बहुत ज़्यादा मिस भी कर रहे हैं आपको और आपको मिस कर रहे हैं, लेकिन आप से ज़्यादा ये उस चीज़ को मिस कर रहे हैं, उस टाइम को मिस कर रहे हैं जिसमें आप दोनों के बीच में एक अच्छा रिलेशन था, आप दोनों के बीच में सब कुछ ठीक था, ठीक है। तो ये उस टाइम को भी मिस कर रहे हैं कि मतलब कैसे था पहला और अब कैसा हो गया है। तो बहुत ज़्यादा और अभी भी आप देख रहे हो मोमेंट टू मोमेंट डाउन, एक पर्सन जो है वो नीचे की साइड उतर रहे हैं, तो मतलब कहीं ना कहीं मोमेंट टू मोमेंट डाउन, मतलब दिन बर दिन अगर मैं बोलूँ कि आपके रिलेशन में डिस्टर्बेंस हो रहा है, या दिन पर दिन मैं ये बोलूँ कि चीज़ें दूरियाँ बढ़ रही हैं, तो कहना गलत नहीं होगा। लेकिन ये जो डिस्टेंस हो रहा है, इस डिस्टेंस में ये भी शॉकिंग है, इस डिस्टेंस में ये भी परेशान है, मेंटली इनको भी स्ट्रेस हो रहा है कि मतलब क्यों क्यों हम अलग हो रहे हैं, हम अलग नहीं होना चाहते। और यहाँ पर देख लीजिए कार्ड आ भी गया, ब्रेक थ्रू का कार्ड है। देखो जो दूरियाँ हैं वो दूरियाँ इन पर सहन नहीं हो रही है। सबसे पहली चीज़ तो आप लोग आज अलग हो, लेकिन ये अलगाव या फिर ये डिस्टेंस इनको नहीं पसंद आ रहा है। रीज़न कोई भी हो डिस्टेंस में, डिस्टेंस का मतलब, लेकिन इनको नहीं चाहते। ऊपर से हो सकता है कि ये आपसे साइलेंस हो, आपको इनके बिहेवियर में चेंजेस दिख रहा हो, लेकिन सच्चाई यहाँ पर यह है कि ये वो सारी चीज़ों को, डिस्टर्बेंस को ये ख़त्म कर देना चाहते हैं जिसमें आप लोगों के बीच में प्रॉब्लम्स हो रही है या फिर आप मिल नहीं पा रहे हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझे फीलिंग्स यहाँ पर ट्रू दिख रही है। और ये ट्रू फीलिंग्स अगर आप मुझसे पूछते हैं कि मैम तो क्या इस ट्रू फीलिंग में रीयूनियन होगा, तो मैं आपसे ये बोलूँगी कि रीयूनियन की एनर्जीज है, ये आपसे दूर जाना ही नहीं चाहते हैं। जब दूर जाना ही नहीं चाहता है पर्सन, इंसान, तो फिर वो रीयूनियन जैसा क्वेश्चन ही नहीं उठता। लेकिन आज दूर ना जाने के बाद भी दूरियां हैं, तो मीन्स कई कितना ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही होगी, आप खुद सोच के देखिए। आप आप दोनों अलग अलग स्पेस में, अलग अलग जगह पर हो, ये अपनी मन की बात नहीं कह पा रहे, आप अपने मन की बात कह रहे हो बट ये सुन नहीं रहे। तो कहीं ना कहीं ये समझ रहे हैं कि आपकी सिचुएशन, आप इनके पास आना चाहते हो, उनकी फीलिंग्स ट्रू हैं, मैरिज को लेकर हो, लव रिलेशन को लेकर हो, आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो, कोई भी कंडीशन हो, बट ये अपनी फीलिंग्स आपको बताना चाहते हैं कि मुझे आपसे लव है, मुझे आपके साथ रहना है, मुझे दूर नहीं जाना, बट यहाँ पर ये नहीं कह पा रहे। तो ये सिचुएशन इनकी दिख रही है। राशियाँ सुन लीजिएगा, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Sagittarius, Scorpio, Pisces, Aries. Successful energies, wow wow, so sweet. Aries again दिखे हैं, एक्वेरियस, कैप्रिकॉन आई थिंक मैंने बता दिया है। मेरे को कुछ एनर्जीज बहुत ज़्यादा हाईलाइट होती हैं, ज़बरदस्त दिखती है, तो मैं उनको दोबारा दोबारा बोल देती हूँ। लियो एंड कैंसर दोनों ही नज़र आ रहे हैं आज। अच्छा, यहाँ पर मेरे को नाराज़गी दिख रही है इनकी, देखिए, अगर ऐसी सिचुएशन है आपके पास कि आपके पर्सन आपसे सिर्फ नाराज़ हो रहे हैं, बात करना तो दूर, इस समय नाराज़ हो रहे हैं, उनका दिमाग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो रहा है, अगर ऐसी सिचुएशन है तो फिर आप समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि वो और आपके बीच में डिस्टर्ब हैं। ठीक है, नाराज़गी दिख ज़रूर रही है। अगर वो आपसे नाराज़ हो रहे हैं या वो आपसे ये कह रहे हैं कि मैं नहीं आऊँगा, मुझे नहीं लौटना है, आप अपना अलग देख लीजिए, मूव ऑन, अगर ऐसी सिचुएशन है आपकी इस टाइम पर तो आप समझ लीजिए कि वो ऐसा ऊपर से ही बोल रहे हैं, दिल से ऐसा नहीं है, मतलब फीलिंग्स में ऐसा नहीं है, एनर्जीज़ में ऐसा नहीं है, ऊपर से गुस्सा है, क्योंकि ये नाराज़गी किसी और वजह से भी हो सकती है, किसी और के बारे में भी हो सकती है, किसी और दबाव इनके ऊपर जो पड़ रहा है उसकी भी हो सकती है। लेकिन अंदर से आप फीलिंग्स देखिए, दिखा रहे हैं गुस्सा, दिखा रहे हैं मुझे मूव ऑन करना है, दिखा रहे हैं आप चले जाओ, दिखा रहे हैं रिश्ता तोड़ना है मुझे, बट अंदर से आप देखिए एनर्जीज कितनी सॉफ्ट है। अंदर से एक ऐसा डर दिख रहा है जो कह रहा है कि नहीं नहीं मुझे नहीं मुझे नहीं तोड़ना है, मुझे आपके साथ ही मैरिज करनी है, या फिर हम दोनों को हमेशा एक रहना है। आप डिफरेंट साइड ऑफ मैरिड हो तो भी यहाँ पर ये फीलिंग्स आ रही है कि हम एक दूसरे का सुख दुख में साथ निभाएंगे। आप ऑलरेडी मैरिड हो, बट मैं देख रही हूँ किसी और की वजह से उन्होंने आपसे रिश्ता तोड़ने के लिए बोल दिया, लेकिन यहाँ पर एनर्जीज नहीं दिख रही है। सो यहाँ पर नाराज़गी दिखाई दे रही है उनकी, लेकिन ये नाराज़गी सिर्फ यहाँ पर आ, शो हो रही है, मतलब आ, वो आपसे ऐसा बिहेवियर कर रहे हैं लेकिन अंदर से उनकी फीलिंग्स नहीं है ना। कभी कभी कर रहे कि किसी बात को लेकर स्ट्रेस में आ जाते हैं या फिर किसी बर्डन की वजह से वो ऐसा बिहेवियर दिखा रहे हैं, बट अंदर से उनकी पोलाइट एनर्जीज है, इमोशनल एनर्जीज है, काफ़ी दिनों का बंधन दिख रहा है, काफ़ी दिनों का रिश्ता दिख रहा है, है ना। मतलब एक लॉन्ग लॉन्ग टाइम पर आप हो, पास्ट का रिलेशन भी दिख रहा है। <clears throat> तो ये इतनी जल्दी मतलब तोड़ना नहीं चाहते हैं आपके साथ, टूटेगा नहीं आपका रिश्ता, लेकिन एनर्जीज यहाँ पर क्या हो रही है कि सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो रही है इस समय पर आप दोनों के बीच में, जिससे बहुत ज़्यादा माइंड में स्ट्रेस हो रहा है, गुस्सा आ रही है इनको, स्ट्रेस में है। सो ये एनर्जीज यहाँ पर आ रही है, बट यहाँ पर सक्सेसफुल एनर्जीज दिखा रहा है tarot card. सक्सेसफुल एनर्जीज यहाँ पर क्यों दिखा रहा है? इसलिए दिखा रहे हैं सक्सेसफुल एंजल्स हमें जो है वो बता रही हैं, गाइड कर रही हैं कि आप लोग के बीच में ऐसी सिचुएशन हो रही है, बट चांसेस है चेंज होने के, जो प्रॉब्लम्स आपकी दिख रही हैं उनमें चेंजेस दिख रहे हैं। चेंजेस आप दोनों के बीच में रिलेशन को लेकर आ रही हैं कि काफ़ी हद तक आपके रिलेशन में एक पॉजिटिव एनर्जीज मेरे को शो हो रही है। मतलब आगे के आने के टाइम में आने वाला जो समय है आपका, या फिर आप लोग के इस समय आप लोग का नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन चल रहा है, या काफ़ी टाइम से आप लोग मिले नहीं हो, या फिर आपको उम्मीद ख़त्म हो गई है, तो यहाँ पर एंजल आपको गाइड कर रही है कि सक्सेसफुल एनर्जीज है। मतलब कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में इस समय पर सिचुएशन ऐसी हो रही है कि आप लोगों का रियूनियन होके दोबारा से आप इस रिलेशन में हो। तो मतलब जिस जो एनर्जीज आपको दिख रही है कि हाँ अभी ख़त्म हो जाएगा रिश्ता, बट यहाँ पर होप मेरे को नज़र आ रही है, फीलिंग्स मेरे को नज़र आ रही है, आप दोनों के बीच में जो सिचुएशन है वो नज़र आ रही है। So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी ये tarot card reading.
और कितना कनेक्ट किया है ज़रूर बताइएगा। और पर्सनली आपको कोई भी गाइडेंस मेरे से लेनी है तो वीडियो पर ही नंबर आता है, वीडियो पर ही नंबर लें और पहले अपॉइंटमेंट ले लें, मेरी टीम आपको अपॉइंटमेंट दे देगी, देन मैं आपसे बात करूँगी। And take care, bye bye.